तो फ्रेंड्स, हमने एक वीडियो में आप लोगों को बताया कि किस तरीके से आप अपनी नाभि को चेक कर सकते हो। तो यदि आपको पता चल जाता है कि आपकी नाभि है जो किस साइड किसकी हुई है तो उसके बाद आप किस तरीके से धरण को ठीक कर सकते हो, नाभि को सेंटर पॉइंट में ला सकते हो। इसमें हम आपको शॉर्ट तरीके से बताएँगे कि किस तरीके से ठीक करो। तो यदि आपकी नाभि लेफ़्ट या राइट साइड किसके, इस साइड या इस साइड तो इस तरीके से आपको यहाँ पे करना है। तो ये तरीका तो आपको जब करना है जब आपकी नाभि या तो इस साइड किसकी है या इस साइड, लेकिन जब आपकी नाभि ऊपर या नीचे की साइड किसकी हुई है यहाँ पे, तो उसमें आपको करना है इस तरीके इस तरीके से दो अंगूठे हैं इसको इस तरीके से करना है और यहाँ से है जो इस तरीके से, इस तरीके से। मैं बस आपको तरीका बता रही हूँ, आपको तेल लगा के है जो इस तरीके से करना है। तो इस साइड आपकी नाभि खिंच सकती है तो इस तरीके से है जो आप कीजिए तो बहुत जल्दी है जो आपकी नाभि है जो यहाँ सेंटर पॉइंट में आ जाएगी। यहाँ ऊपर की साइड खिंच सकती है तो बहुत जल्दी है जो नाभि सेंटर में आ जाती है। थोड़ा इस नीचे से साइड खींच सकती है तो उसमें थोड़ा नाभि को सेंटर में आने में टाइम लगता है, क्योंकि यहाँ पे इजीली है जो इस तरीके से मसाज के द्वारा आप नॉर्मली है जो नाभि को सेट कर सकते हो और यहाँ भी इस तरीके से करके है जो सेट किया जा सकता है। इस तरीके से है जो आपको मसाज करना है ऊपर नीचे साइड से, और उसके बाद में बीच बीच में आपको इस तरीके से चेक करना है कि आपकी नाभि सेंटर पॉइंट के साथ आ रही है या नहीं आ रही। आपकी नाभि है जो जहाँ थी उससे थोड़ी बहुत भी इधर उधर खिसकी है या नहीं खिसकी है। यदि आपको बिल्कुल भी है जो इस तरीके से नहीं खिसक रही है तो इसका मतलब है आपको सही से है जो नाभि ठीक करना नहीं आ रहा है, तो फिर आपको वहीं पे है जो छोड़ देना है। आपको क्या करना है कि फिर योगा से है जो ट्राई करना है अपनी नाभि को ठीक करने के लिए, क्योंकि जब मसाज के द्वारा आप है जो सही तरीके से ठीक नहीं कर पाते हो तो उसमें आपको ज़्यादा बार है जो मसाज नहीं करनी चाहिए। तो इस तरीके से यदि आप सही तरीके से करते हो कोशिश तो हंड्रेड परसेंट आपकी नाभि है जो ठीक हो जाती है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे नए हो फर्स्ट बार आए हो तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।